असलाम अलेकम आज ये बात करनी है पाकिस्तान के जर्नेली सर्बरा जर्नेल कमर जावेद बाजवा के उस हंगामी सौधी दोरे की जो के उन्होंने सौधी शहजादे मुहम्मद बिन सल्मान को राम करनी के लिए किया था लेकिन वो अपने इस जर्नेली मिशन में कामजार नहीं हो सके और उसकी वज़ा ये है कि साओधी वलियाद मुहम्मद बिन सल्मान ने उन्हें अपनी उस जादोई छड़ी समेत करीब आने का मौका ही नहीं दिया जिससे वो पाकिस्तानी सियासी शहजादों को काबन हो रखत यानि घास का लवस क्यों इस्तमाल किया है तो इसकी वज़ा ये है कि जर्नेल साब का तालुक जिस महकमे से है वो पाकिस्तान में मुकदस गाय के तोर पर जाना जाता है और इसी मुनास्वत से मैंने इस मुकदस गाय के लिए घास में डालने वाली बात किया है अगर मुका बाजवा जनल बाजवा को ऐसे वक्त में करना पड़ा जब उसकी जादोई चड़ी की मदद से जनल लेने वाली हकूमत की दूसरी साल गया थी और उसके उन्हें बहुत सारे इंतजामाद भी करने थे लेकिन वो ये सब छोड़ चार कर हंगामी दोरे पर साओधी अरब चले है लेकिन साओधीयों ने उनके इस जजबे की कोई कदर नहीं की और उने एक जूनियर शहजादे खालिद बिन सल्मान के हवाले कर दिया इस शहजादे ने एक फोटो सेशन करके जनल बाजवा को अपने फोजी जनलों के हवाले कर दिया और ये तो आपको पता ही है किसान क का मुलकी मौामलात में ऐसा कोई किर्दार नहीं है जिस तरह का मरकजी किर्दार पाकिस्तान में इस मुकदस गाय का है जो चारा खाते हुए किसान के बच्चे के हिस्से की सूखी रोतियां में खा जाती है जनल बाजवा के इस दोरे के हवाले से जनली मीडिया ने बहुत लंबे चोड़े दावे किये थे कुछ जनली मुझाहिदीन ने तो इसे ऐसा मतालियाती दोरा करा दिया था जिसमें जनल बाजवा ने सौधियों को पाकिस्तानी अजमत का दर्स पढ़ाने और फोजी आहमियत समझानी थी असुली तो पर तो ये सिफारती मुहिम आक्सफोर्ड से सियसियात में थर्ड क्लास वाली डिग्री वाले इमरान न्याजी की कप्तानी में होनी चाहिए थी लेकिन उसके जनली सरप्रस्ट अब शायद उसकी हमाकतों को मजीद अफोर्ड नहीं कर सकते आप लोगों को याद होगा कि पहले ऐसे दोरों पर जनल बाजवा और जनल फैस इमरान न्याजी को भी साथ रखा करते थे ऐसा ही एक दोरा इरान का भी था जिसमें इमरान न्याजी की जुबान फिसलती जा रही थी और फिर जनल फैस से बरदाश नहीं हो सका और उसने इमरान न्याजी को डाइस पर जाकर परची दी और समझाया कि साओधी अरब और इरान की सालसी वारी बात किस अंदाज में करनी है साओधी बादशा के साथ मुलाकात के वड़ भी एक बार इमरान न्याजी ने परोटोकोल की संगीन खिलाव वर्जी की थी शायर इतनी हमाकतों को देखते हुए जनरल बाजवा और जनरल फैज ने कोई मजीद खत्रा मोल नहीं लिया और इमरान न्याजी को वजीर अजम हाउस के फूर्थ फ्लोर पर नजर बंद करके वो अकेले ही इस दोरे पर चले गए जनरल बाजवा के साओधी अरब जब आमद ही तो वहां भी कोई खास प्रोटोकोल नहीं मिला और उनके इस्तक्बाल के लिए शाही खानदान का कोई एहम रुकम नहीं आया था दोरे के दोरान भी सिवाए दिफाई अमूर के किसी एहम मसेले पर बात नहीं हुई और जनरल बाजवा जिस मसले को हल करने के थे उसको हल करने की बजए शिकायात का एक नया पलंदा जनरल बाजवा के हाथ में थमा दिया गया मुझे तो ये जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ जो सरासर जियाती लगी है साथियों ने इतनी अजीम जर्नायल की तश्रीफ आवरी से कोई फाइदा नी उठा है अगर उन्होंने दिफाई अमूर पर ही बात करनी थी तो उसके लिए किसी भी छोटे मोटे जर्नायल को भेजा जा सकता था या फिर फॉन पर भी गपशप हो सकती थी जर्नल बाजवा इस वक्ड दुनिया भर की स्यासत का एक्सपर्ट समझा जाता है अमरीका से लेकर चीन तरक के सरब्राहों से उसके जाती तालुका आते हैं एक एटमी ताकत का वो जर्नायली सरब्राह है महिश्यत के हावाले से भी उसका दावा है कि वो उसका भी माहर है तो ऐसे आल राउंडर से फैज हासिल ना करना सौदियों की बदकिस्मती है ऐसी हर्फन मौला शक्सियत उनके पास चलकर आई हुई थी और उनों ने उसे अपने नायब वजीर दिफार और चंद जर्नैलों के इलावा किसी एहम शक्सियत से मिलने का मौका नहीं दिया बाहराल अब लोट के बुद्दू घर को आए और वो भी खाली कटोरा लेकर सौदी शहजादे ने शाम महमुद कुरिशी की जुबान से दिलवाई गई जर्नैली धंकियों पर जो मूँ फेरा है वो इसे सीधा करने को तैयार नहीं सूरतिहाल में तलखी पहले की तरह बरकरार है ना तो अब तेल उधार मिलेगा और नहीं बैंकों में रखनी के लिए मजीद डालर जर्नैली नियूज चैनल के मुस्तनद बूट पालशी साबिशाकर में तो पाकिस्तान और सौदी अरब के दर्मयान इस कशिवगी को भी इमरान न्याजी वाला एन नारो का तर्का लगा दिया मुसूल फर्मा रहे थे कि ये सारी खराबी इसलिए पैदा हुई है कि सौदी अरब वाले नवाज शरीफ के लिए एन नारो मांग रहे और जनरल बाजवा और इमरान न्याजी ने फैसला किया है कि इस दबाव में नहीं आना चाहे पाकिस्तान के पले कुछ मी नहीं रहे शरीफ एमली का इस्तसाब इसी तरह जारी रहेगा मुझे तो ये तर्जिया भी शाह महमुद करेशी के बियान जैसा लग रहा है इस से सुरते हाल में मजीद तलखी बढ़ेगी और तेल वाली सरकार हमें उधार तेल देने की बजाए साओधी अरब में मुकीम पाकिस्तानियों को महावरे वाला तेल और वो भी तर्टा तेल देने की महिम शुरू कर देगे साबिर शाकिर ने काफी मेर्च मसाला लगा कर सारी खराबी की जड़ शरीफ फैमिली को करार दिया है बिलकुल इमरान न्याजी की तरह जो के अपनी हर नाकामी और नालाइकी पर इल्जाम पिछली हकूमत के मत्थे लगा जिता है पाकिस्तान और साओधी अरब के दर्मयान पैदा होने वाली इस किशीदगी में इजाफे की सबसे बड़ी वज़ा वो बियानात हैं जो के शाम महमूद कुरेशी की तरह से आए थे इन बियानात के हावाले से ज्यादतर लोगों की यही राया है कि यह बियानात देते वड़ उसने अपने सियासी बास इमरान न्याजी को एतमाद में नहीं लिया और उसने भी फवाद चोधरी की तरह अपनी ही हकोमत के लिए मुशकलात में किसी और के इशारे पर इजाफा करने की कुश्च की है इमरान न्याजी इस बियान पर गुसे में है लेकिन उसे अच्छी तरह पता है कि वो ना तो फवाद चोधरी के खिलाफ कोई कारवाई कर पाया था और नहीं अपने मुदी के खिलाफ कोई वो ऐसी कारवाई कर सकता है जिसकी मनजूरी जर्नेली हकूमत की तरफ से ना दी गई हो इसलिए शाह महमुद कुरेशी को सबक सिखाने के लिए उसने अपने उस प्रिंस्पल सेकरेटरी आजम खान का सहरा लिया है जिसने कुछ हरसा पहले फिर्दोस आशी कावान को भी घर जाने पर मजबूर कर दिया था मीडिया में रिपोर्ट अने वाली खबरों के मताबक आजम खान और शाह महमुद कुरेशी के दर्मयां तल्ख लामी और इस दोरान आजम खान ने शाह महमुद कुरेशी को थपर मार दिया इस थपड़ बाजी की तफसीलात सामने नहीं आ रही एक तरफ दोनों फरीकों के चेले अपनी अपनी पहलवान को थपड़ मानने वाला पहलवान मेशूर कर रहे हैं और दूसी तरफ खबर ब्रेक करने वाले चैनल को मीडिया के लिए नेप काया काम करने वाला इदारा जिसे पैमरा कहते हैं उसकी तरफ से ये थपड़ बाजी वाली खबर नशे करने पर नोटस जारी कर दिया गया है लेकिन मेरी जाती राय में इस थपड़ बाजी जिसकी पिदा चाहे न्याजी के खान ने की हो या जनल बाज़वा के कुरेशी ने इससे कोई फ़र्क नी पड़ता इस थपड़ बाजी से ये पता चल रहा है कि निका और अरबा किस हद तक एक पेच परें मेरा तो ये ख्याल है किस मारधार के पिछे वो दोगला इमरान न्याजी है जो के ऐसे मौकों पर बदला लेने के लिए किराए के बदमाशों से काम लेता है शाम महमुद कुरिशी को चुँके ये पीटी आई की फारंग फंडिंग का भांडा फोलने वाले दोस्त की तरह गिरेबान से पकड़कर घर से नहीं निकाल सकता था इसलिए इस काम के लिए इसने एक बार फिर फिर्दोस आशिक आवान वाला हत्यार इस्तमाल किया इमरान नियाजी को भी अपने घरेलू पीर के जिमनात की मुखबरियों की वज़ा से शाम महमुद कुरिशी पर ज्यादा इतमाद नहीं है उसे अच्छी तरह पता है कि माइनस वन फार्मूला तयार करने वाले साइंसदानों के साथ सबसे ज्यादा तावन कौन करता है इमरान नियाजी ने इस थपर से शाम महमुद कुरिशी को आने वाली थांपर लाने की कोशिश भी किये और साथ ही साथ उसे उस गयर जरूरी बियान बाजी की भी सजा दी है जिसकी वज़ा से साथी अरब से ऐसी लड़ाई शुरू हो चुकी है जो किसी भी तोर साथी शहजादे के पाकिस्तानी ड्रैवर के मुफाद में नहीं इस बियान बाजी से अगर फाइदा हुआ तो वो उस मुकदस गाए को होगा जो कि फिलहाल बगार घास खाए साथी अरब से वापस चली आई है इस लड़ाई से मुकदस गाए के सियासी वच्छे को भी नुकसान होगा लेकिन सबसे ज़एदा नुकसान महंगाई के मारे आम पाकिस्तानियों को होगा आम पाकिस्तानियों को इस जर्नैली हकूमत और इस मुकदस गाए के चारे की सप्लाई के लिए मजीद टैक्सिज और महंगाई का बोजबरदाश करना पड़ेगा सौधी अरब में काम करने वाले पाकिस्तानियों के लिए भी मुश्किलात में इजाफा हो जाएगा फौरी तोर पर जंग बंदी ना हुई और उधार तेल वाली सहुलत बहाल ना हुई तो आने वाले दिनों में इस मुकदस गाए को तोन भर कर चारा देने के लिए पाकिस्तानियों को अपने पेट पर दो चार पत्थर और बांदने होगे क्यूंकि मोटे पेट वाली मुकदस गाए को ना तो फाके पसंद दें और नहीं कम घास खाने की आदत है अब इजाज़त दें वीडियो पर आपके फीड़बैक आपके कामेंट्स के अन्जार रहेगा वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें अलाहाफिज